हेलो दोस्तों, आइए करते हैं आज की Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन एक, गर्भपात के अधिकार को संविधान में शामिल करने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन ए, फ्रांस। महिलाओं को गर्भपात का संवैधानिक अधिकार देने वाला फ्रांस विश्व का पहला देश बन गया है। फ्रांस में संसद के दोनों सदनों के सदस्यों ने विशेष सत्र के दौरान संविधान में संशोधन के लिए मतदान किया, जिसमें 780 ने पक्ष में और बहत्तर ने विपक्ष में वोट दिया है। फ्रांस में ये 25वें नंबर का संविधान संशोधन हुआ है। अनुच्छेद 34 में लिखा है, यह महिलाओं को माई बॉडी my choice का अधिकार देता है। प्रधानमंत्री गैब्रियल अटल ने मतदान से पहले सांसदों को संबोधित करते हुए कहा, हम सभी महिलाओं को यह संदेश भेज रहे हैं, ये शरीर आपका है और कोई भी आपके लिए निर्णय नहीं ले सकता। 1975 में फ्रांस में एक कानून पास किया गया था, जिसके तहत गर्भपात को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया गया था। 2023 में अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय ने 50 साल पुराने फैसले को पलटते हुए गर्भपात का संवैधानिक अधिकार खत्म कर दिया था। क्वेश्चन दो, अदिति योजना की शुरुआत किसने की है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन बी, राजनाथ सिंह ने। इसका उद्देश्य है डिफेंस टेक्नोलॉजी सेक्टर में रिसर्च, डेवलपमेंट और इनोवेशन को बढ़ावा दिया जाए। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि वैश्विक स्तर पर अपने हितों को सुरक्षित रखने के लिए रक्षा आत्मनिर्भरता जरूरी है। अदिति योजना के तहत स्टार्टअप रक्षा प्रौद्योगिकी में अपने अनुसंधान, विकास और नए प्रयासों के लिए 25 करोड़ तक की सरकार सहायता प्रदान करेगी। इससे युवाओं को सुरक्षा के क्षेत्र में बढ़ावा मिलने और देश को प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आगे बढ़ने की उम्मीद है। यह योजना दो वर्षों के लिए है। 2014 में देश का रक्षा उत्पादन चौवालीस हजार करोड़ रुपए था, अब बढ़कर एक लाख करोड़ रुपए का हो गया है। क्वेश्चन तीन, चक्षु प्लेटफॉर्म किस विभाग के द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन बी, दूरसंचार विभाग। भारत सरकार ने एक नया ऑनलाइन ऐप लॉन्च किया है। इस ऐप का नाम है चक्षु। इस ऐप से लोग व्हाट्सएप, एसएमएस या फोन किसी भी तरीके से होने वाले साइबर क्राइम की रिपोर्ट कर सकेंगे। इसका उद्देश्य है सोशल मीडिया पर फैलाए जाने वाले गलत, नकली और धोखाधड़ी वाले मैसेज को रोकना। इस ऐप के माध्यम से bank account, payment wallet, SIM, gas connection, electricity connection, KYC update से संबंधित स्कैम की रिपोर्ट की जा सकती है। केंद्रीय संचार, रेल और इलेक्ट्रॉनिक्स तथा सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव। केंद्रीय संचार राज्य मंत्री हैं देव सिंह चौहान। क्वेश्चन चार, डाक मतपत्र से मतदान करने के लिए चुनाव आयोग के द्वारा कितनी आयु निर्धारित की गई है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन डी, पिचासी वर्ष से अधिक। 1 मार्च को सरकार ने आने वाले लोकसभा और राज्य विधानसभा चुनावों के लिए पिचासी वर्ष और उससे अधिक उम्र के वरिष्ठ नागरिकों को डाक मतपत्र से मतदान करने की सुविधा देने के लिए चुनावी नियमों में संशोधन किया है। पहले यह आयु 80 वर्ष से अधिक थी। अब पिचासी साल से अधिक उम्र के लोग बिना पोलिंग बूथ जाए पोस्टल बैलेट की सहायता से वोट डाल सकते हैं। इस सिस्टम को electronically transmitted postal ballot system भी कहा जाता है। क्वेश्चन पाँच, किस राज्य सरकार द्वारा माई युवा योजना शुरू की जाएगी?
इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश। इस योजना के तहत सरकार की ओर से खुद का व्यवसाय या स्टार्टअप शुरू करने के लिए बेरोजगार युवाओं को 5 लाख की आर्थिक मदद देने के लिए कम ब्याज दर पर बैंक से लोन कराने में सरकार मदद करेगी। योगी सरकार ने बजट 2024-25 में इस योजना के लिए 1000 करोड़ रुपए का प्रावधान भी कर दिया है। योजना के लिए योग्यता है स्थायी रूप से उत्तर प्रदेश का निवासी हो, कम से कम हाई स्कूल पास हो, उम्र 18 से 40 के बीच होनी चाहिए और बैंक खाता होना जरूरी है जो आधार कार्ड से लिंक हो। क्वेश्चन 6, आदिवासी पोशाक रिस्सा को जीआई टैग मिला है, यह किस राज्य की पोशाक है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन डी, त्रिपुरा। क्वेश्चन 7, भारत के पहले राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन ए, पटना। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भारत और एशिया के पहले राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन पटना में किया है। इस प्रोजेक्ट को केंद्र सरकार द्वारा 2013 में मंजूरी मिली थी। गंगा डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव 2010 में घोषित किया गया था। यह भारतीय उपमहाद्वीप, भारत, बांग्लादेश और नेपाल में और गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना, कर्णफुली, सागो नदियों में पाई जाती है। यह दृष्टिहीन जलीय मांसाहारी जीव है। प्रोजेक्ट डॉल्फिन को भारत सरकार द्वारा 2019 में शुरू किया गया था। 2023 में गंगा डॉल्फिन को उत्तर प्रदेश का जलीय जीव घोषित किया गया था। क्वेश्चन 8, बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? इसका राइट आंसर आएगा option A, Suman Kumari. Question 9, B Sai Praneeth का संबंध किस खेल से है जिन्होंने हाल ही में संन्यास की घोषणा की है? इसका राइट आंसर आएगा option D, badminton. B Sai Praneeth ने अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन से संन्यास की घोषणा की है। इन्होंने अपने 24 साल के लंबे करियर में विश्व चैंपियनशिप 2019 में कांस्य पदक जीता था। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत का प्रतिनिधित्व किया था और सिंगापुर ओपन 2017 को भी इन्होंने जीता था। बी साई प्रणीत रिटायर के बाद अमेरिका में ट्राइगल बैडमिंटन अकादमी के मुख्य कोच होंगे। इनको 2019 में अर्जुन पुरस्कार भी मिला था। बैडमिंटन से संबंधित कप है Amrit Diwan cup, Sudirman cup, Rahmatullah cup, Thomas cup यह पुरुषों के लिए है, Narang cup, Chadha cup, Uber cup यह महिलाओं से संबंधित है और एक है सोफिया कप। क्वेश्चन 10, हाल ही में चर्चित सार्क में कौन सा देश शामिल नहीं है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन डी, चीन। सार्क के वर्तमान सदस्य हैं अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। सार्क की स्थापना 8 दिसंबर 1985 को 7 सदस्य देशों ने मिलकर की थी। भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव और भूटान। 2007 में सार्क के 14वें शिखर सम्मेलन में अफगानिस्तान इसका 8वां सदस्य बन गया था। सार्क का मुख्यालय है नेपाल के काठमांडू में। वीडियो लाइक करें, कमेंट करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।